देखो सबसे पहले हुम क्या करेंगे एक सरकल ले लेगे सरकल अल दपाओगे तो चौका यहां से इसे डौट कर लिए इसको ठीक है, all 10 शिट दबा के मैंने तो ड्रॉ किया, then control c करना है, copy फोड़ा सा अलग कलर देते हैं मतलब यहां से हमने क्या करा थोड़ा लाइट कलर दे दिया थोड़ा सा लाइट कलर देते हैं तक ही देप सी दिखे यहां पर है कंट्रोल सी कंट्रोल एफ इसको यहां से उठाके ऐसे रख दिया आईड्रोप अटूल और यहां हमने कलर दे दिया यह वाला बस इतना हो गया हमारे पास यह चीज़ ओ गई और इसको अम गया करता हैं इसको मैं page के center रख लेता हूं तो यहां पर मैंने center और center चिक है अब हम क्या करते हैं कि यहां पर इस तरीके से छोटी छोटी circle चला लेते हैं rectangle तो मैंने क्या कर रखेंगल ले लिया एम दबाया M से rectangle आ गए और यहां से मैंने इसे rectangle को ड्रोग किया और color दे दिया कुन सा यह वाला अब हमने क्या करा है R दबाया R से क्या होता है R rotation tool आता है यहां पर दोखे एक center point दिखाई दे रहा है ऐसे hold लिजाओगा तब भी आजागा नहीं तो आप ruler से set कर लो ruler से center point ले लो उसका select करोगे ना तो इसके बाद यहां center point दिखाई देगा इसका यह रहा चिक है तो यह center point आ जाएगा यहां पर अपने क्या करना है यहां पर select करके R दबाना है R दबाने के बाद यहां पर all दबा के click करना है और यहां पर आपको न एंगल दे देने कितना degree एंगल चाहिए अभी चक करते है तो वान टू थी फो फाइच सेवन एट नाइन टेन लेवन ट्वल बारा चाहिए तो थी सिस्ची को बारा से ट्रिवाइड कर देगे कितना है गां तो थी सिस्ची को बारा से हमने डिवाइड किया थटी पिकसल आ जाएगा कॉपी के बटन पर click करेंगे ऐगे ctrl d ctrl d ctrl d ctrl ctrl d ctrl d ctrl d ctrl d ctrl d ctrl यह क्या हो गया हमारे इसे ड्रॉव गया है अब हमें क्या करना है इसको मैं यूँ घुमा देता हूँ ऐसे ठीक है सही है विकल चलो अब एक छोटा सा रेक्टेंगल और ले जाते हूँ बस इस रेक्टेंगल को हमने हैं रख दिया ऐसे एक ठीक है इसको भी से अब घुमा देता है यहां क्लिक किया और दबाया और दबा के क्लिक किया यहां पर है ठीक है टोटल कितने अब यह है यह मैंनुली सेट कर लेता है चलो इसको मैं अपने साब से यह चेक कर रहा हूँ कहां रखना है मुझे तो मैंने यहां रख दिया ऐसे ठीक है ऐसे और कॉपी के बटन दे क्लिक करना है ठीक है और कंट्रूल कि अब दुबारा करते हैं इसको सेट है आए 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 और दबाया रोटेशन टूल और दबा के क्लिक किया और इसे कम कर लेते हैं कॉपी के बटन पर क्लिक कर दिया कंट्रूल डी कंट्रूल डी कंट्रूल डी कंट्रूल डी यह से आ गया ठीक है और यह हो गया हमारा यह सेट हो गया यह सेट हो गया कैसे निकल जा दो, तीन, चार और पाँच कंट्रॉल जी से क्या कराँ गुरूप कर लिया उनको अब क्या कराँ पाँच को मैंने स्लेट किया जाया अठर दाआ, तीक है और दाज के क्लिक कराई यहां पर, ठीक है और कितना एंगड देती है हमने 30 डिगरी और प्रिवीव कर आ यह देख़ो, ऐसा हा रहा है, कॉपी के बुटन पे क्लिक किया, कंट्ल डी कंट्ल डी, कंट्ल डी, कंट्ल डी, कंट्रोल डी कंट्रोल डी कंट्रोल डी हो कैसे यह थोड़ा सा ओवरलाप कर रहे हैं इसको थोड़ा सा सेट कर लिया ऐसे अराम से काम किया गरो मतलब जल्दी बज़ी बिनी ऐसे कर दौक है दल्दी अर्णान यह थोड़ी इसन उन्जाद्ट्य ग्वड़ा काम प्रफ। गल्दी टुश्श्श्वरा की कर दो अन्यर्वरा काम बिनी पाई प्र वार्दी अर्दार्णी बचलर वार्योंस्वरा काम काम फ़त्वे अर्फ। कि अगया तो देखो डिजाइन तो होड़ा ऐसे बन गया यह एक है अब हमें क्या चीछ चाहिए अब हमें यह तो पूरा सही बन गया अब मुझे बत नमबर लिखने है पहले हम यहां से शार्ट कर लिए टाइप तूर 12 कोंट साइज चोटा कर लेते हैं इसको ठाके इदा रख लेते हैं इसी की कॉपी करें इसको इदा रख लिया इसी की कॉपी करें इसको इदा रख लिया इसी की कॉपी करें इसको इदा रख लिया इसी की कॉपी करें इदा इसको भी दा रख लिया हमें चीक है यहां पर हम छ यहां आजाएगा 12 और यहां आजाएगा 9 नो चीक है यह डिजाइन हो गया अब एक सुई और बनाने के लिए नहीं तूल उसकर रहो है एक मैंने हैं रेक्टेंगल लिया मुझे इस तरीके सुई चाहिए तो सुई बनाने के लिए मैं क्या करूंगा प्लस का बटन दबाऊंगा प्लस से एड अंकर पॉइंट तूल आता है मैंने प्लस बटन दबाने के बाद क्या करा एक यहां क्लिक करा एक यहां क्लिक करा फिर मैंने क्या करा और दबा के यहां क्लिक कर दिया इस वाले पॉइंट प्लस से कर दो माइनस क्लिक किया और यहां क अगे सेट होगे है है अब हिसको भी मैं कॉपी कर लेता हूँ काट्रोल भी का उसने कर लेता हूं ऐसे को ड़िए सॉलब हो अक्य८त कर देखा हूँ को फूद इसको पीछ कर लेता हूं सिराब 이 Vieा चूर्छ है एक लाइन ले लेते और इसको हम यहां रख लेते हैं नहीं रखे थे एस से कुछ लख लेते हैं यहां पर इसको पीछे बेजिता कंट्र लेट कर लेगा है तो अब देखो हमारा पर डिजाइन जो है ऐसा कुछ बन गया है आई समझ में अब पीछे में एक छोटा सा बैक्राउंड भी लेक लिखाता हूं पर इसी को प्रेक्टिस करना चाहिए तो पीछे क्या है चाहिए मुझे बैक्राउंड चाहिए बैक्राउंड कैसा चाहिए भी अबें चाहिए, यहाँ खुट शुट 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 चाहिए ऐसे डिज़ाइन चाहिए तो मैंने क्या कि रहा है एक रिख यह भूमाड़ेतों मैंसे ऐसे फिर इसके बाद मैं क्या करता हूं इसको उठाके न यहां रख लेते हैं इसको पीछे बेज देते हैं यह आ गया पीछे बेजने की छॉट की बता है न को कंट्रोल यह लेफ्ट कर दी ब्रेकेट आर दबाया रोटेशन टूल और दबाके यहां क्लिक कर दिया एंगल दे दिया मैंने कुछ इप डिग्री और क्लिक कर दिया और कंट्रोल टी तो देको डिजाइन हमारा कुछ इस तरह किसे बन गया है ठीक है आगे समझ में आपको तो आप किसी भी चीच को रूटेट कर सकते हो तो मैंने यह डिजाइन किया गंट्रोल जी से गुरूप कर लेते हैं मुझे इसी को रूटेट करना है और दबाया रूटेशन टूल रिस्पेक्लिक किया और कॉपी कर दिया मैंने गंट्रोल डी ठीक है तो हम किसी भी चीच को ऐसे रूटेट माल सकते हैं आगे रहे हैं हमें आपको ठीक है रूटेशन टूल यह काम करता है तो आपने पर क्या डिजाइन करना आज अपने इसी तरीके से पुरी घड़ी बनानी है सेम बना के देखनी है तो यह घड़ी बनानी है तो यह हमारा रोटेशन टूल फिर क्लियर हो जायागा आप काफी सारी शीज़े बना सकते हो इसम यह फ्लावर बनाना है दो को मैंने एक सेरकल लिया सेरकल को इजह रख दिया और दबाया और से रोटेशन टूल यहां क्लिक किया कितना डिगरी एंगल चाहिए 15 डिगरी एंगल चाहिए कॉपी कंट्रूल डी ठीक है इसे के नदर छुट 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 इनने बना लेते हैं तो मैंने एक सेरकल और लिया इसका कलर को यह और से रख लिते हैं आर दबाया रोटेशन टूल और दबाके क्लिक किया एंगल दे दिया 30 डिगरी कॉपी के बटन पे क्लिक किया कंट्रूल डी क्ट्रूल जी से गुरूप है मैं यह रख लिता हूं पुटा कर लिए इसको जेक है कंट्रूल जी कंट्रूल एफ यह आगया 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 समझ में ना यह हमारा एक्सट बन गया तो यह बनाने आपने ठीक है तो इसी की प्रेक्टिस करो बैक तो पर रिकॉर्डिंग तो अप्लोड कर करेड़कि पूलो जागया